मैं यहाँ पे गूगल टॉक यूज कर रहा हूँ, मैं यहाँ पे एक सेंटेंस पास कर रहा हूँ, दिस इज नाइस वीडियो। अब आप देखो कि नाइस की स्पेलिंग तो एन आई सी ई होती है एंड गूगल टॉक ने ऑटोमेटिकली यहाँ पे इस गलत वर्ड को डिटेक्ट कर लिया है। यहाँ पे एक अंडरलाइन भी इसने कर दिया रेड कलर की, और जैसे मैं इसमें होवर कर रहा हूँ ये एक राइट वर्ड यानी कि एक सजेशन जो कि सही है सजेस्ट कर रहा है। जैसे मैं इस पर क्लिक करूंगा ये नाइस हो जाएगा। बट गूगल टॉक ने ये किया कैसे, उसको कैसे पता कि ये जो वर्ड मैं लिख रहा हूँ इसकी स्पेलिंग गलत है। Hi guys, my name is Sagar, welcome back to this Python project series. तो बेसिकली आज का हमारा Python का प्रोजेक्ट आइडिया यही रहने वाला है कि हम एक spell checker app बनाएंगे जिसमें सिंपल आप एक कोई वर्ड या फिर एक सेंटेंस पास करेंगे जिसमें कुछ स्पेलिंग मिस्टेक्स होंगी और वो Python की स्क्रिप्ट आपको एक करेक्ट आउटपुट यानी कि सही स्पेलिंग सजेशन निकाल के देगी। Before starting there is an announcement कि हमारा एक नेक्स्ट Python का बैच स्टार्ट हो रहा है। अगर आप मुझसे लाइव Python सीखना चाहते हैं और बनाना चाहते हैं एडवांस लेवल के प्रोजेक्ट्स तो आप उस बैच में एनरोल कर सकते हैं। तो चलिए बिना किसी देरी के वीडियो को करते हैं स्टार्ट। इस प्रोजेक्ट को बनाने की प्रोसेस को मैं कुछ स्टेप्स में डिवाइड कर रहा हूँ और हर एक स्टेप को मैं आपको लाइन बाय लाइन एक्सप्लेन भी करूंगा कि इसका पर्पस क्या है, हम इसको क्यों लिख रहे हैं और लिखते कैसे हैं। सबसे पहले तो हम यहाँ पे स्टेप वन करेंगे which is importing the required library. Required library हमें इंस्टॉल करनी पड़ेगी एंड पहली चीज हम यहाँ पे करते हैं वो है spell checker library को इंपोर्ट करना। ये एक थर्ड पार्टी लाइब्रेरी है जो हमारे लिए रेडीमेड फंक्शंस प्रोवाइड करती है जो कि स्पेलिंग मिस्टेक को डिटेक्ट एंड करेक्ट करते हैं। अगर हम खुद का एक spell checker एल्गोरिथम लिखने बैठे हैं तो हमें डिक्शनरी मेंटेन करनी पड़ेगी, वो भी हर वर्ड के पॉसिबल वेरिएशंस के साथ, और ये बहुत टाइम कंज्यूमिंग काम है। इसलिए हम यहाँ पे spell checker library जो कि ये सारा काम हमारे लिए संभालेगी। इंपोर्ट करने के लिए बहुत सिंपल है, हमें सबसे पहले लिखना पड़ेगा from spell checker import spell checker. ये हमने कर दिया। सेकंड, इस लाइन का बहुत सिंपल सा मतलब है कि हमने spell checker नाम की लाइब्रेरी को अपने कोड में इंपोर्ट कर लिया है एंड इसका यूज करने वाले हैं। अब हम इस लाइब्रेरी के फंक्शंस को एक्सेस कर सकते हैं। स्टेप टू हमारी रहने वाली है यहाँ पे क्रिएटिंग द ऐप क्लास। अब हम एक क्लास बनाते हैं जिसे हम spell checker app नाम देंगे। ये ऐप का कोर पार्ट होगा जिसमें सारे फंक्शन और लॉजिक लिखे जाएंगे। क्लास बनाने का फायदा ये होता है कि भैया हम मल्टीपल फंक्शंस को एक ऑर्गेनाइज स्ट्रक्चर में रख सकते हैं। इस क्लास का ऑब्जेक्ट बनाएंगे और उसके थ्रू हम अपने ऐप को कंट्रोल करेंगे। Think of it as a container for our spell checker. तो क्लास बनाने के लिए सिंपल हमें लिखना है क्लास और spell C H E C K E R checker app. Class में हमने बना लिया। अब इसके अंदर हम एक कंस्ट्रक्टर डिफाइन करते हैं। डोंट वरी, मैं सारा कुछ एक्सप्लेन करूंगा आपको। और self dot spell equal to ये लीजिए, ठीक है। तो बेसिकली यहाँ पे हमने क्या किया, मैं आपको एक बार एक्सप्लेन कर देता हूँ। सबसे पहले तो हमने यहाँ पे spell checker app नाम की एक क्लास बनाई है जिसके अंदर हम पूरा मेन लॉजिक लिखने वाले हैं। सेकंड, यहाँ पे एक कंस्ट्रक्टर फंक्शन है जो कि ऑटोमेटिकली एग्जीक्यूट होता है जब हम क्लास का ऑब्जेक्ट बनाते हैं। देन थर्ड, यहाँ पे हम spell checker क्लास का एक ऑब्जेक्ट बना रहे हैं जिसे हम बाद में यूज करेंगे हर वर्ड को चेक और करेक्ट करने के लिए। स्टेप थ्री में आगे बढ़ते हैं which is defining the function to correct text. तो यहाँ पे हम डेफ करेक्ट टेक्स्ट करके एक फंक्शन क्रिएट कर लेते हैं और सेल्फ डॉट टेक्स्ट को पास कर देते हैं। Then words equal to text, सबसे पहले इसको स्प्लिट कर देते हैं एंड देन करेक्टेड वर्ड्स को पे स्टोर कर लेते हैं। अब यहाँ पे हुआ क्या है मैं आपको एक बार बता देता हूँ। यहाँ पे सबसे पहले तो हमने एक फ़ंक्शन को डिफाइन किया है जो यूज़र ने जो इनपुट में दिया है टेक्स्ट उसको करेक्ट करेगा। देन यहाँ पे words equal to text और स्प्लिट का ये मतलब है कि इस लाइन में जो इनपुट टेक्स्ट होगा उसको हम वर्ड्स में तोड़ रहे हैं। फॉर एग्ज़ाम्पल अगर मान लेते हैं किसी ने हेलो वर्ड लिखा है तो ये उसको कुछ इस तरीके से स्टोर कर लेगा लाइक like this ठीक है? यानी कि उसको तोड़ के एक जगह स्टोर कर लेगा। देन यहाँ पे करेक्टेड वर्ड्स करके हमने एक एम्प्टी लिस्ट बनाई है, जिसमें हम करेक्ट वर्ड्स को स्टोर करेंगे। उसके बाद चलिए अब हम मेन लॉजिक लिखते हैं। फॉर वर्ड इन वर्ड्स ठीक है? Corrected word equal to self dot spell dot correction को हम बुला रहे हैं और इसके अंदर मैं पास कर देता हूँ वर्ड को। और यहाँ पे हम एक कंडीशन लगाते हैं सिंपल सी कि if corrected word is not equal to word dot lower method का मैंने यहाँ पे यूज़ करा है। देन आपको प्रिंट कराना है। कॉलन लगाना भूल गया। देन आपको क्या प्रिंट कराना है? फॉर्मेट स्ट्रिंग का यूज़ कर रहा हूँ कि करेक्टिंग वर्ड टू टू के आगे यहाँ पे again corrected word corrected words यहाँ पे हमने इसको लिस्ट पास नहीं करी एक, ठीक है करेक्टेड वर्ड उसके बाद हम यहाँ पे करेक्टेड वर्ड्स को अपेंड कर देंगे, यानी कि भाई जैसे ही अब ये चीज़ हो अपेंड कर दो और जाके करेक्टेड वर्ड नामक एक लिस्ट है, उसमें जाके स्टोर कर लो। ठीक है, इतना हुआ। आगे बढ़ने से पहले मैं आपको इतना पार्ट जो मैंने लिखा है, वो समझा देता हूँ कि क्या कर रहा है। सबसे पहला तो देखो हमने यहाँ पे एक लूप से स्टार्टिंग करी है। ये लूप हर वर्ड को इंडिविजुअली चेक करेगा। ठीक है, इसका मतलब मोटो ये है। देन यहाँ पे जो लाइन लिखी है करेक्टेड वर्ड से लेके वर्ड तक, यानी कि जो फोर्टी नंबर की लाइन है, यहाँ हम करेक्शन फ़ंक्शन का यूज़ कर रहे हैं, जो spell checker library से आता है। ये वाला फ़ंक्शन देखो, जो करेक्शन लिखा है यहाँ पे, ये वाला फ़ंक्शन हम यूज़ कर रहे हैं। Spell checker library का है। ये फ़ंक्शन चेक करता है कि भैया वर्ड गलत है या सही, और अगर गलत है तो ऑटोमेटिकली करेक्ट वर्जन रिटर्न करता है। देन यहाँ पे हमने कंडीशन लगाई हुई है कि if correct word is not equal to word dot lower method का यूज़ करा हुआ है। ये चेक करता है कि भैया अगर करेक्टेड वर्ड और ओरिजिनल वर्ड दोनों अलग है तो हम इस करेक्शन को कंसोल में प्रिंट कर देंगे। देन सेवेंटी लाइन पे मैंने अपेंड मेथड का यूज़ करा है। हर करेक्टेड वर्ड को ये जो करेक्टेड वर्ड एक लिस्ट हमने बनाई थी ताकि उसमें ये ऐड हो सके, स्टोर हो सके। देन स्टेप फोर में हम आते हैं which is step four returning the corrected text, क्योंकि भाई अब करेक्टेड टेक्स्ट भी तो दिखाना पड़ेगा। तो अब जब हम सारे वर्ड्स को करेक्ट कर चुके हैं तो हम करेक्टेड वर्ड्स को ज्वाइन करके एक कंप्लीट सेंटेंस बनाएँगे और उसे फिर रिटर्न करेंगे, ठीक है। अभी हमने यहाँ पे स्प्लिट मेथड का यूज़ करा था ताकि वर्ड्स को हम अलग अलग कर सकें। अब हम उन्हें वापस एक सेंटेंस में जोड़ेंगे, सिंपल ज्वाइन फ़ंक्शन का यूज़ करके हम करेक्टेड सेंटेंस को यहाँ पे रिटर्न करेंगे। उसके लिए हमें सिंपल क्या लिखना पड़ेगा, रिटर्न डॉट ज्वाइन और फिर यहाँ पे करेक्टेड वर्ड्स, ठीक है। Step five is running the app. अब हम एक फ़ंक्शन बनाएँगे जहाँ पे यूज़र से टेक्स्ट को इनपुट में लिया जाएगा, यूज़र टेक्स्ट को टाइप करेगा और हम उस टेक्स्ट को करेक्ट करेंगे, फिर आउटपुट स्क्रीन पे दिखा देंगे। यहाँ पे इस चीज को मैं एक लूप के अंदर डाल रहा हूँ ताकि यूज़र इसको हमेशा चलाते रहे और जब तक वो एग्जिट या क्विट नहीं लिख देता तब तक हमारा जो ऐप है वो चलता रहेगा, बंद ही नहीं होगा। तो बेसिकली यहाँ पे मैं एक और फ़ंक्शन बना लेता हूँ विच इज़ रन के नाम से, और यहाँ पे सबसे पहले हम डिस्प्ले कर देते हैं। क्या डिस्प्ले कर देते हैं, स्पेल चेकर ठीक है? Spell C H E C K E R spell checker हो गया हमारा। तो बेसिकली यहाँ पे मैं वाइल की कंडीशन को कर देता हूँ ट्रू पे सेट क्योंकि मुझे ये चलते रहना है। और टेक्स्ट करके एक वेरिएबल लेते हैं और यहाँ पे हम बोलते हैं भाई इनपुट दे दीजिए एंटर टेक्स्ट टू चेक और यहाँ पे मैं कह दे रहा हूँ कि और टाइप एग्जिट टू क्विट ठीक है? टाइप एग्जिट टू क्विट चलिए ये चीज़ भी हो गई। एंड एक कंडीशन में यहाँ पे लिख दे रहा हूँ कि अगर टेक्स्ट डॉट लोअर मेथड का यूज़ करके यूज़र ने बोला कि भाई एग्जिट करना है तो आप सिंपल यहाँ पे एक मैसेज डिस्प्ले कराइए कि क्लोजिंग द प्रोग्राम ठीक है? और यहाँ पे इसको कर दीजिए ब्रेक एक चीज़ ये हो गई। करेक्टेड वर्ड्स को हम बुला लेते हैं। सॉरी देन करेक्टेड टेक्स्ट करके मैं एक वेरिएबल क्रिएट कर लेता हूँ। इसके अंदर सेल्फ डॉट करेक्ट टेक्स्ट और टेक्स्ट को पास कर देते हैं। देन डिस्प्ले करा देते हैं। Corrected text is corrected text ठीक है? अब यहाँ पे मैं आपको समझा देता हूँ कि एक्चुअल मैंने करा क्या। सबसे पहले तो ये जो वाइल लूप मैंने लिखा है यहाँ पे ट्रू ये इन्फिनिट लूप है, यानी कि जब तक यूज़र एग्जिट नहीं लिखता, ये लूप चलता रहेगा। सेकंड लाइन पे हमने यहाँ पे यूज़र से इनपुट में लिया है कि भाई आप जो भी टेक्स्ट या सेंटेंस है उसको इनपुट में डालिए। देन हमने यहाँ पे कंडीशन लगाई है। ये कंडीशन चेक करेगी कि यूज़र ने जो इनपुट में दिया है, अगर वो एग्जिट है तो यहाँ पे एक मैसेज डिस्प्ले होगा क्लोजिंग द प्रोग्राम एंड ये लूप जो है वो ब्रेक हो जाएगा। देन हम यूज़र के इनपुट टेक्स्ट को करेक्ट टेक्स्ट फ़ंक्शन में पास करेंगे, जो कि करेक्ट टेक्स्ट को रिटर्न करेगा। एंड देन यहाँ पे प्रिंट फ़ंक्शन की मदद से हम इसको कंसोल पे डिस्प्ले करा देंगे। अब हमारी जो लास्ट स्टेप बचती है which is to run the main program तो यहाँ पे स्टेप सिक्स करके मैं लिख देता हूँ running the main program all right and lastly हम यहाँ पे इंश्योर करेंगे कि अगर हमारी स्क्रिप्ट डायरेक्टली रन हो रही है तो spell checker ऐप का ऑब्जेक्ट क्रिएट हो और ऐप स्टार्ट हो जाए, ठीक है? अब ये एक स्टैंडर्ड Python सिंटैक्स है जो कि मैं यहाँ पे लिखने जा रहा हूँ, जो कि इंश्योर करता है कि अगर प्रोग्राम डायरेक्टली रन हो तो हम अपने ऐप को स्टार्ट करें। अगर प्रोग्राम किसी और फ़ाइल से इंपोर्ट हो रहा है तो ये लाइन एग्जीक्यूट नहीं होगी। तो स्टैंडर्ड सिंटैक्स मैं आपको बता देता हूँ क्या है। If name equal to equal to main और यहाँ पे आएगा colon and spell checker app dot run. ये हमारा यहाँ पे प्रोग्राम खत्म हो गया। तो बेसिकली यहाँ पे ये जो मैंने लाइन लिखी है, ये चेक करता है कि अगर ये फ़ाइल डायरेक्टली रन हो रही है तो ऐप को रन किया जाए एंड देन जो 39 नंबर पे मैंने लाइन लिखी है, ये spell checker ऐप का ऑब्जेक्ट बनाता है और रन फ़ंक्शन को कॉल करता है ताकि ऐप स्टार्ट हो जाए। तो यहाँ पे हमारा प्रोजेक्ट हो चुका है तैयार। अब हम सिंपल इसको रन करते हैं एंड देखते हैं क्या आता है। तो यहाँ पे ये हमें पूछ रहा है कि एंटर टेक्स्ट टू चेक आप यहाँ पे कोई भी गलत वर्ड या फिर एक सेंटेंस पास कर सकते हैं पूरा का पूरा। मैं यहाँ पे डाल रहा हूँ कि जावा प्रोग्राम ठीक है, यहाँ पे प्रोग्राम पे मैंने डबल ए एक्स्ट्रा जान पूछ के लगाए। एंटर दबाएँगे तो देखो इसने गलती पकड़ ली कि भाई करेक्टिंग प्रोग्राम टू प्रोग्राम ठीक है, जो कि सही है। So Java program is the correct तो यहाँ पे बेसिकली Python की भी स्पेलिंग में गलत डालता हूँ तो देखो इसने Python को भी करेक्ट कर दिया। एंड कुछ और भी डाल के देखते हैं, जैसे कि सिंबल तो इसने सिंबल को सिंबल कर दिया है। तो ये बेसिकली क्या करेगा, जो भी गलत वर्ड है उनको सबसे पहले रीड करेगा और and then spell checker library के फ़ंक्शन का यूज़ करके उसको करेक्ट कर लेगा। एंड इस तरीके से आप एक सेंटेंस या फिर कोई गलत वर्ड डाल के चेक कर सकते हो। एंड आप चाहो तो एक वेब एप्लीकेशन भी बना सकते हो इस आइडिया का यूज़ करके, जो कि गलत वर्ड्स इनपुट में लेगा एंड राइट वर्ड आपको एज आउटपुट देगा। इस प्रोजेक्ट का सोर्स कोड मैं वीडियो के डिस्क्रिप्शन में अटैच कर रहा हूँ। आई होप आपको ये वीडियो पसंद आई होगी। वीडियो कैसी लगी कमेंट करके ज़रूर बताना एंड चैनल को सब्सक्राइब करना मत भूलना क्योंकि नेक्स्ट Python project इसी चैनल पे आएगा। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो पे। Thank you so much for watching.